दोस्तों, HDFC एक ऐसा बैंक आज जो देश का प्राइवेट सेक्टर का सबसे बड़ा बैंक बन चुका है। और अगर बात की जाए पूरी दुनिया की तो पूरी दुनिया में ये चौथा सबसे बड़ा बैंक बन चुका है, जो हुआ है एक मर्जर के कारण। हाल ही में 1 जुलाई सन 2023 को एक मर्जर हुआ था, जिसमें HDFC bank और HDFC लिमिटेड दोनों एक साथ आ गए थे, जिससे ये कंपनी पूरी 15 लाख करोड़ रुपए की हो गई थी। और आज इसके लगभग देश में 8000 से भी ज़्यादा ब्रांचेस हैं और 20,000 से ज़्यादा इसके एटीएम हैं, जिससे इसके 12 करोड़ ग्राहकों को सीधे सीधे फ़ायदा होता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि कैसे एक चौल में रहने वाले गरीब व्यक्ति ने इतना बड़ा बिजनेस मेगा एम्पायर खड़ा किया। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारी इस छोटी सी यूट्यूब फैमिली के साथ जुड़कर इसको और भी बड़ा बनाएं, क्योंकि हम ऐसी रियल बिजनेस केस स्टडीज़ आपके लिए लगातार लाते रहते हैं। दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत होती है साल 1911 में। 1911 में सूरत की एक छोटी सी चौल में हंसराज पारेख का जन्म होता है। हंसराज पारेख शुरुआत से ही पढ़ाई लिखाई में काफ़ी अच्छे थे और इन्होंने अपनी मेहनत के बल पर लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स का फेलोशिप मिला और उस फेलोशिप के मिलने के कारण ही इन्होंने लंदन में जाकर अपनी आगे की पढ़ाई की। लंदन में पढ़ाई करने के बाद फिर ये वापस इंडिया आकर वहाँ पर कॉलेज में लेक्चरर की नौकरी करने लगे। लेकिन फिर लेक्चरर की नौकरी करने के बाद साल उन्नीस सौ छप्पन में इन्होंने आईसीआई बैंक को ज्वाइन कर लिया और आईसीआई बैंक में ये जॉब करने लगे। वहाँ पर ये मैनेजिंग डायरेक्टर के पद पर जॉब करते थे। फिर धीरे धीरे इनकी पोजीशन उस आईसीआई बैंक में बढ़ती चली गई और फिर साल उन्नीस सौ छिहत्तर में ये आईसीआईसीआई बैंक से रिटायर होने के बाद फिर ये सोचने लगे कि, कि क्यों ना मुझको एक अपना ऐसा काम करना चाहिए जिससे मैं गरीब लोगों की मदद कर सकूं या जिन लोगों को घर बनाने में या घर को खरीदने में काफ़ी दिक्कतें आती हैं, काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं, मैं उनके लिए कुछ ना कुछ ऐसा बिजनेस स्टार्ट करूं जिससे उन लोगों की मदद भी हो जाए। और फिर इसीलिए हसमुख पारेख ने छियासठ साल की उम्र में रिटायरमेंट होने के बाद HDFC की शुरुआत की। HDFC यानी कि Housing Development Finance Corporation, जिसमें ये बेसिकली इनका मेन मकसद ये था कि जिन लोगों को भी घर बनाना है या घर खरीदना है और उनके पास इतने पैसे नहीं है कि वो अपना घर खरीद सकें, तो उनको फाइनेंशियली हेल्प कर कर उनकी मदद करना चाहते थे। लेकिन अपने इस कारोबार को आगे बढ़ाने के लिए उनको एक साथी की भी ज़रूरत थी, इसीलिए उन्होंने अपने भतीजे जो यूएस में रहते थे दीपक पारेख, उनको फ़ोन कर कर इंडिया आने के लिए कहा, क्योंकि दीपक पारेख पहले से ही सेट थे। वो यूएस के मैनहट्टन बैंक में अच्छी खासी नौकरी कर रहे थे, जहां पर उनका पैकेज भी अच्छा था और सारी लाइफ स्टाइल भी अच्छी थी। तो उनके लिए भी अपने उस पूरी लाइफ स्टाइल को छोड़कर हिंदुस्तान आना और यहाँ पर पूरा एक नए सेटअप के साथ दोबारा से नई पारी स्टार्ट करना काफ़ी असमंजस भरा था। लेकिन चाचा हंसमुख पारेख ने उनको एक बात कही थी कि तुम्हारे टैलेंट की ज़रूरत हिंदुस्तान के लोगों को ज़्यादा है, यहाँ पर आकर अपनी कम्युनिटी के लिए कुछ काम करें। और यही बात सुनकर दीपक पारेख का दिल पिघल गया और वो अपनी यूएस की नौकरी को इस्तीफा देकर वापस भारत आ गए और भारत में HDFC यानी कि Housing Development Finance Corporation में मैनेजिंग डायरेक्टर के पद पर काम करने लगे और उसको आगे बढ़ाने की रणनीति बनाने में जुट गए। लेकिन दीपक पारेख के लिए भी ये बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला था, क्योंकि नब्बे का दशक ऐसा था जहां पर लोग कर्जा लेना बिल्कुल भी नहीं चाहते थे या कर्जे को एक तरह से अपमान के रूप में माना जाता था कि किसी ने अगर कर्जा लेकर या लोन लेकर कोई भी मकान या कुछ भी बनाया है तो उसको गंदी नज़रों से या ऐसी नज़रों से देखा जाता था कि इसने तो कर्ज लेकर इतना बड़ा मकान बनाया है। तो इसलिए ये प्रथा ही नहीं थी कि कोई कर्ज लेकर अपना घर बना सके। उस टाइम पर जो लोन दिए जाते थे वो केवल बड़े बड़े कारपोरेट घरानों को दिए जाते थे या बिजनेस लोन ही दिए जाते थे। पर्सनल लोन या होम लोन इस तरह के लोन का चलन उस टाइम पर नहीं था। और जो बड़े बड़े बैंक थे, स्टेट बैंक या और आईसीआई बैंक उस टाइम पर थे, वो भी इस तरह की कोई सुविधा नहीं देते थे। वो भी केवल बिजनेस लोन ही देते थे और लोन भी काफ़ी कड़ी शर्तों के साथ देते थे, जिसका ब्याज भी लगभग 16 से 17% तक हाई रेट का होता था। इसलिए जो मिडिल क्लास फैमिलीज़ हैं वो लोन कभी भी लेना प्रेफर नहीं करते थे। लेकिन दीपक पारेख को यही सोच बदलनी थी और उन्होंने अपने इस HDFC के जरिए लोगों को घर बनाने या घर खरीदने के लिए भी लोन देना शुरू किया, क्योंकि मार्केट में पूरी तरह से नया आइडिया था और जो लोग अपना घर बनाना या घर खरीदना चाहते थे, जिनके पास पैसे नहीं थे, उनकी प्रॉब्लम का सीधे सीधे हल था। तो लोग इनके साथ कनेक्ट होने लगे और लोग इनसे आकर लोन लेने लगे, क्योंकि ये जो लोन देते थे उसमें जो शर्तें थी उनको भी थोड़े ढील बरती जाती थी, लोगों को आसानी से लोन दिया जाता था। हालांकि इसके लिए दीपक पारेख को काफ़ी मेहनत करनी पड़ती थी। इनको लोन लेने के लिए जिनको लोन चाहिए, जिनको लोन की रिक्वायरमेंट है, उन लोगों को वन टू वन जाकर ढूंढना पड़ता था, उनसे इंटरेक्ट करना पड़ता था। ये सब काफ़ी समस्याएं थी, लेकिन उसके बाद भी ये अपने काम में लगे रहे और लगने का नतीजा यही था कि कुछ ही सालों में इनके लोन धीरे धीरे उठने चालू हो गए। लोगों को पता चलने लगा कि घर बनाने या घर खरीदने के लिए भी कंपनियां लोन दे रही हैं, तो इनके साथ लोग आकर जुड़ने लगे। जहां पर लोग बैंक में केवल अपना सेविंग का पैसा जमा करने ही आया करते थे, अब लोग धीरे धीरे होम लोन के बारे में जानने आने लगे थे, होम लोन को कैसे लेना है उसके प्रोसेस को समझने के लिए आने लगे थे। और वहीं से दीपक पारेख को लगा कि हमने ये राइट कदम लिया है अपनी बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए। लेकिन तभी नब्बे के दशक में देश के आर्थिक हालात काफ़ी ख़राब होने लगे थे, जहां देश का जो निर्यात था वो बिल्कुल भी नहीं हो रहा था, केवल देश दूसरे देशों से आयात ही कर रहा था, जिससे देश का जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो लगातार खाली होता जा रहा था। इसलिए जो देश के आर्थिक हालात थे वो काफ़ी संकटग्रस्त हो गए थे। और उसी समय के प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव और वित्त मंत्री मनमोहन सिंह ने कुछ कड़े फैसले लिए, जिससे कि देश में इन्वेस्टमेंट आए, प्राइवेट कंपनियां अपने आप को ज़्यादा और बड़ा करें और जो छोटे मोटे स्मॉल कारोबार हैं वो उनको भी बड़ा होने का मौका मिले, जिससे कि देश की अर्थव्यवस्था सुधरे, देश में विदेशी मुद्रा भंडार भरे। इसीलिए उन्होंने कुछ कड़े फैसले किए और उदारीकरण की नीति के तहत कंपनियों को भारत में आने का न्योता दिया, जिसमें जो पहले शर्तें थी वो ज़्यादा कड़ी थी, उनमें शर्तों में ढील बरती गई, जिससे जो और भी स्टार्टअप थे वो भारत में धीरे धीरे उभरने शुरू हो गए। और इसी दौरान दीपक पारेख ने भी अपना जो HDFC bank था उसको बनाने के लिए आरबीआई के पास लाइसेंस प्राप्त करने के लिए आवेदन किया, क्योंकि सरकार की रणनीति ही ऐसी थी कि ज़्यादा से ज़्यादा कंपनियों को बढ़ावा दिया जाए। इसीलिए आरबीआई ने भी HDFC bank को लाइसेंस दे दिया और बैंक के रूप में कार्य करने के लिए आगे आने के लिए कहा। अब इनके पास दो संस्थाएं थीं जो हसमुख पारेख ने बनाई थी, HDFC Housing Development Financing Corporation जो लोन दिया करती थी, और अब दूसरी तरफ दीपक पारेख ने HDFC bank का निर्माण किया था, जो लोगों की और भी आवश्यकताओं को पूरा करता था, लोगों के पैसे जमा करने के काम भी आया करता था, और भी जो बैंकिंग की सुविधाएं थी सारी उसने लोगों को देनी शुरू की, जिससे कि वो जो होम लोन देते थे केवल वहाँ तक सीमित ना रहे, लोगों की और भी जो फाइनेंशियल ज़रूरतें हैं उनको भी पूरा करते रहें, जिससे उनका कारोबार धीरे धीरे बढ़ता चला गया। और इनका कारोबार कुछ ही सालों में इतना बढ़ गया कि साल उन्नीस सौ निन्यानवे के आने तक ये हर साल लगभग सौ करोड़ से भी ज़्यादा होम लोन लोगों को बांटने लगे। और इसका असर यह हुआ कि जो उस टाइम के बड़े बैंक थे जो होम लोन कभी देते ही नहीं थे, आईसीआईसीआई बैंक, एसबीआई बैंक, ये भी फिर HDFC की सफलता को देखते हुए इन्होंने भी होम लोन देने चालू कर दिए। लेकिन 1994 में HDFC bank बनाने के बाद ज़रूरत हुई कि उसको एक ऐसा व्यक्ति चाहिए था जो उस बैंक को अच्छे से लीड करे और उसको काफ़ी ऊंचाइयों तक पहुंचा सके। और इसकी तलाश खत्म हुई जाकर आदित्यपुरी पर। आदित्यपुरी उस टाइम पे मलेशिया में सिटी बैंक के मैनेजर के पद पर कार्य करते थे और उनको बैंकिंग का काफ़ी अच्छा ज्ञान था, इसीलिए दीपक पारेख ने उनको बुलाया और उनको सारी अपनी समस्या बताई कि हमने नया HDFC bank start किया है जिसको आपको काफ़ी ऊंचाइयों पर ले जाना है। हालांकि आदित्यपुरी मलेशिया में सिटी बैंक में काफ़ी अच्छे पद पर थे और काफ़ी अच्छी सैलरी पैकेज के साथ वहां पर काम कर रहे थे, लेकिन उन्होंने अपने उस सैलरी पैकेज को छोड़कर वापस से इंडिया आकर HDFC bank का कार्यभार संभाला और HDFC bank में कई सारे प्रोफेशनल के साथ मिलकर एक टीम बनाई। शुरू करने के केवल दो महीने के अंदर तो उन्होंने रणनीति पर ही काम किया कि हमको किस तरह से इस फील्ड में आगे जाना है। फाइनली दो महीने की मेहनत करने के बाद उन्होंने इस पर काम करना शुरू किया और यहाँ तक भी कहा जाता है कि HDFC bank को जो बनाने का श्रेय जाता है वो आदित्यपुरी को ही जाता है, क्योंकि ये उन्हीं की रणनीति थी कि इस बैंक को कैसे आगे बढ़ाया जाए। और आज HDFC केवल लोन या बैंकिंग सेक्टर तक ही सीमित नहीं है, ये अपने बिजनेस को और भी एक्सपेंड करते जा रहे हैं, जिससे आज ये कंपनी बहुत बड़ी कंपनी बन चुकी है। और केवल एक छोटे से चौल में रहने वाले ने ये पूरा सफ़र अपनी कड़ी मेहनत और कड़ी लगन से तय करने के बाद पंद्रह लाख करोड़ का मेगा एम्पायर खड़ा किया। तो दोस्तों आज की इस इंटरेस्टिंग स्टोरी में इतना ही। वीडियो कैसी लगी कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें और थैंक्स फॉर your time.